हेलो और वेलकम टू करेड़ अप स्टड़ी तो स्वागत है आपका आज किस वीडियो में तो HP पुलीस कॉंस्टेबल ड्रेवर रेकूट्मेंट दोजार चोबीस अभी तक आउट नहीं की गई है तो काफे सारे बच्चे मैसेज कर रहे थे कोल कर रहे थे कि सर बाकी तो स्टार्ट हो गया है लेकिन ड्रेवर का कब स्टार्ट होगा देखो कल रात आठ बज़े वाली क्लास में भी हमने आपके साथ डिसकस किया था कि ऐसा क्यों हुआ देखो यहाँ पर नियूज में भी आ चुका है आज कि पुलीस भरती में बदले जाएंगे चालकों के R&P रूल्स सरकार को भेजा गया है प्रस्ताव मंजूरी के बाद शुरू होगी आवेदन परक्रिया ड्राइवर के भर जाएंगे 57 पद देखो यहाँ पर जो HPPC है उन्होंने सरकार को पस्ताव भेज दिया है R&P रूल्स जैसे ही चेंज हो जाएंगे या फिर मंजूरी मिल जाएगी उसके बाद ही आपकी जो नोटिफिकेशन है वो आउट की जाएगी या तो वो अभी वाली नोटिफिकेशन के साथ ड्राइवर की notification को merge कर दे इससे नुक्सान क्या होगा कि जिन बच्चोंने ड्राइवर के लिए apply करना था उन्होंने already constable के लिए apply कर दिया है क्योंकि उनको लगा कि ड्राइवर की भरती इस बार नहीं आएगी अगर एक हफ़ते बाद HPPSC, ड्रैवर की वेकेंसी को भी Constable mail वाली वेकेंसी के साथ जोड देते हैं तो वहाँ पर aspirant या तो Constable के लिए अपलाई कर सकता है या फिर ड्रैवर के लिए अपलाई कर सकता है और जिन बच्चों ने पहले ही Constable के लिए अपलाई कर दिया होगा तो उनके साथ तो फिर दोखा हो जाएगा है ना तो इसलिए इस बात का पता HPPSC को भी है तो मुझे लगता है कि ड्रैवर की जो notification है वो अलग से निकाले जाएगी और application process भी अलग से आउट किया जाएगा अगर ऐसा होता है तो फिर आप Constable के लिए भी अपलाई कर सकते हैं और ड्रैवर के लिए भी अपलाई कर सकते हैं ठीक है क्योंकि अगर HPPSC ड्रैवर की notification को अभी वल्ड नोटिकेशन में मर्ज करते हैं तो वहाँ पर काफी सारे बच्चों का नुकसान हो जाएगा क्योंकि उन्होंने Constable का फिल कर दिया है लेकिन उन्होंने भरना था कि इसका ड्रैवर का भरना था तो इसलिए थोड़ी देर बाद या फिर थोड़ी समय बाद ड्रैवर के जो नोटिकेशन है वो आउट की जाएगी और जिन्होंने Constable का फिल फिल अप कर दिया है वो भी ड्रैवर के लिए अपलाई कर सकता है ठीके इसके बारे में भी कनफर्म नहीं है लेकिन ऐसा हो सकता है लेकिन हमें रिस्क नहीं लेना है जिन्होंने apply कर दिये Constable के लिए कोई दिग्कत नहीं है जिन्होंने अभी तक भी Constable के लिए भी apply नहीं किया है और वो ड्रैवर के लिए apply करना चाहते है तो उनको मेरा एक suggestion है कि 12 तारीक तक आप Constable का form फिल अप मत करना तब तक अगर driver की notification आउट कर दी जाती है तो आप सिधा driver के लिए apply करना और अगर 12 तारिक तक driver की notification आउट नहीं की जाती है तो फिर आप constable के लिए apply कर सकते हैं और जैसे ही driver के लिए vacancy निकलेगी तो मुझे लगता है कि उसके लिए अलग से आपको apply करने के लिए option दिया जाएगा ठीक है तो simple सी बात यह है कि R&P rules अभी तक final नहीं हुए है सिरकार को भेज दी गए हैं जैसे ही मन्जोरी मिलती है तो आपकी जो official notification है वो out कर दी जाएगी यही सबसे बड़ी update है ठीक है तो जिन्होंने apply कर दिया है कोई रिक्कत नहीं है अलग से ही notification out की जाएगी और जिन्होंने apply नहीं किया है वो 12 तरीक तक wait करना 12 तरीक तक अगर driver के लिए अलग से notification out कर दी जाती है तो आप सीधा driver के लिए apply करना और अगर दोनों के लिए ही अगर आप apply कर सकते हैं तब भी आप 12 तरीक के बाद ही driver और constable के लिए apply करना बागी रही बात ground की तो देखो ground तो same time पे ही होगा है ना तो उसका तो चलो ठीक है बाद में देखते हैं लेकिन फिलहाल बारा तरीक तक आप apply मत करना अगर बारा तरीक तक driver की vacancy आउट नहीं की जाती है तो फिर आप constable के लिए apply कर सकते हैं ठीक है बाकी जैसे के आपको बताए कि grade up study ने उडान batch launch कर दिया है जिसमें कि HP police constable की त्यारी जोरो शोरो से करवाई जा रही है लगबग 6 घंटे का अभी यहाँ पर glasses जो है वो conduct की जा रही है सुबह 9 बज़े से लेकि 3 बज़ रहे हैं तो आप भी उडान batch के अंदर अपनी preparation को अच्छे तरीके से कर सकते हैं सभी subject इसमें cover किये जाते हैं live cover किये जाते हैं उसके बाद सभी live classes की जो recording है वो आपको grade of study app उडान batch के अंदर देखने को मिल जाएगी हर सौंबार को यहाँ पर weekly mock test होता है 15 full mock test आपको इसमें दिये जाएंगे इसके इलावा personal guidance कि किस परकार से आपको अपना time manage करना है किस परकार से आपको पढ़ना है किस section पे आपको ज़धा focus करना है हर बच्चे के आपने wake point होते हैं आपने strong point होते हैं तो personally आप call करके भी हमसे guidance ले सकते हैं ठीके तो एक complete batch आप सभी के लिए रहेगा उडान batch ठीके तो आप इस batch में जोईन करके अपनी तयारी को अच्छे तरीके से पूरी कर सकते हैं और हाँ लास्ट के 40 दिन बड़े important होने वाले हैं और रही बात syllabus की काफ़े सरे बच्चे कहते हैं ज़र syllabus complete हो जाएगा yes syllabus इसमें complete हो जाएगा और syllabus complete होने के बाद 40 दिन यहाँ पर आपका एक booster batch चलेगा जो की उडान बैच के अंदर free of course चलने वाला है ठीके और उसमें सिर्फ revision होगी और practice ही होगी लेकिन उससे पहले आपको अपना syllabus पूरा करना है तो आप उडान बैच में indulge करके अपना syllabus पूरा कर सकते हैं और उसके बाद उडान बैच में ही आपकी revision और practice last 40 days काफी अच्छे तरह की से जलने वाली है ठीके बाकी इसमें हमारे कुछ paid books भी है जो की आपको free of course इसी batch के अंदर देखने को मिल जाएगी इसकी जो PDFs हैं वो आपको इसी batch के अंदर देखने को मिल जाएगी हिमाचल जी के के 5000 प्रशन आपको इस batch के अंदर देखने को मिलेंगे इसके इलावा यहाँ पर journal science और जीके के भी 1000 question आपको देखने को मिलेंगे तो ये 7 books आपको इसी उडान बैच के अंदर free of course देखने को मिल जाएगी ठीके तो जल्दी करिए आपको करना क्या है grade up study app को आपने install करना है उसके बद वहाँ पर आपको register करना है then our courses में जाना है और वहाँ पर आपको उडान batch में enroll करना है clear है तो जल्दी करिए क्योंकि यहाँ पर जो students हैं वो काफी आ रहे हैं और कभी भी इस बैस में enrollment जो है वो बंद हो सकती है चलिए फिर मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय माचल